और फिर आप सभी का स्वागत है इस YouTube चैनल पर और चैनल पर अगर आप पहली बार बिजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए गार इस वीडियो में हम बात करने बाले हैं इसी को देखते हुए एक सीरीज शुरू करने में जा रहा हूँ यह सीरीज है जो 2020 और 2021 के दौरान जो CBT 1 का एकजाम हुआ है न उसके जो भी इतने भी टोटल पेपर हुए हैं यहाँ पर मैं आपको बता दू टोटल 103 सिफ्ट हुई है वहाँ पर ठीक है तो इन टोटल पेप सिस होगा यहाँ पर कोई नहीं होगा कि शेप्टर वाइज या टोपिक वाइज या कोशन वाइज पूरा का पूरा पेपर आपको यहाँ पर सोल्व मिलने वाला है और इसी के साथ साथ 2017 में जो CBT 2 हुआ था उसकी नव सिफ्ट वो भी आपको यहाँ पर मिलने बाली है तो आप इसकी आहिमियत समझ सकते हैं कि किसी भी एकजाम में प्रिवियस एरस पेपर की क्या वैलू होती है तो इस सीरीज को आप जरूर फोलो करिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आप अगर आप NTPC CBT 2 या ग्रूप D में बैटने वाले हैं जल्दी ही ग्रूप D के करेंगे आगे आने वाले 50 दिनों के अंदर इसको हम कंप्लेट करेंगे तो फिलहार आज हम सुरू करते हैं एक पेपर से पहला ही पेपर से जो की पहला पेपर जो हुआ था सीवीटी बन का 28 दिसंबर 2020 को आप लोगों को सभी को पता हुआ इस दिन पहला पेपर हुआ था इसी दिन का जो पहला सिप्ट है उसका पेपर हम पहले सुरू करने वाले हैं और यह सीरीज 50 दिनों तक चलने वाली है तो इसको जरूर आप इसको फूलो करिएगा अच्छा खासा आपको यहां से प्रोफिट मिलने वाला है तो चलिए हम चलते हैं डारेक्ट कोशन की यहां पर 28 12 2020 ठीक है पहली सुफ्ट का पेपर है पहले दिन पहली सिफ्ट का यह आपको पेपर यहां पर इसका सोल एसन पुमायड कराया जा रहा है। अब सब chef करते हैं सबसे पहला कोशण में आपर क्या कह नहीं इसको पढ़ता है हरीश के मासिक फेतन 45,000 में से एक बटे तीन सिच्छा पर और दो बटे छे भोजन पर भोजन अन्याव सक्ताओं पर खर्च करता है सेस बेतन की बचत करता है तो बचत की राज यह आपको पता करनी है तो यहां से निकाल लेते हैं खर्च कितना करता है एक बटे तीन करता है सिच्छा पर और दो बटे छे करता है वह भोजन और करता है इसको आप सोलव करेंगे तो आज आएगा यह दो वटे तीन ये दो वटे तीन अगर वो खर्च कर रहा है तो आपको मिलगा पंदरह आजार रुपए की वह बचत कर रहा है सिंपल से कुछ कोर्षेन कुछ टिपिकली को उसे करेंगे और जो यह पर आसानी से आपको आराम समझाने की कोचिस करेंगे तो चलिए नेक्ट कोशन की तरब अपड़ते हैं को नमबर नेक्स वोज नहां पर है सब्रीमाला सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट इसका फुल फॉर्म होता है आगे देखिए यहां पर नेक्ट कोश्चन है भारत की संसथ द्वारा पर रहे आपर संरच्छड दिनी हैं यह कई बार एक्जामस में पूंचा जा चुका है यह किस वरस पारित हुआ था यह लिए देखिए यहां पर नेक्ट कोश्चन की बात करेंगे तो इसको हम लोग देखते हैं क्या बोला गया एक क्लब में महिलाओं की संख्या का पुरुषों की संख्या से अनुपात 3 अनुपात 2 है ठीक है यह फीमेल आएं यहां पर लिख लेते हैं और यह मेलाओं और पुर कि महिलाओं जो हैं 3-5 हो गई है आप रेशियो पर फोकस करिए 3-5 रेशियो हो गया है यानि की 2 रेशियो बढ़ा है कब जब 300 महिलाओं यहां पर सामिल होती है तो 2 की वैलू 300 है तो 1 की वैलू क्या होगी आप पहेंगे 1.500 आप से पूंचा क्या गया है कलम में अब महिला सदस्यों की संख्या कितनी है तो महिला सस्यों की संक्या का रेशियो आप कितना है पांच तो एक की वैलू 100 वह है तो 5 की वैलू कितनी होगी 15, 15, 75 यानि कि 750 आप जो हैं महिला सदस हैं उस कलब में समझ रहे हैं न चीज को चलिए next देखिए Question number 6 देखिए आपर sign theta की value देखिए Coach theta की value देखिए आपको इसकी value निकाल लीए तो यहाँ से आप एक चीज निकाल सकते हैं Otherwise एक तो तरीका यह है कि यह 10 theta और code theta को आप change कर लीजिए sign cos में और direct value रखके यहाँ पर निकाल सकते हैं यह कापर टिपिकल हो जाएगा Sort में करने का यह कही तरीका है यहाँ से आप 10 की value कर लीजिए 10 की value कब निकालेंगे कि 10 theta बराबर होता है sin theta upon cos theta बस इसको भाग देजिए तो यह 3 बटे 4 और इसको भाग देंगे 5 बटे 4 तो 4 से 4 cancel हो जाएगा आपको मिलेगा 3 बटे 5 यह किसकी value मिलेगी 10 theta की value आपको मिलेगा यह 3 upon 5 अब 10 theta की value यहाँ पर put कर दीजिए 1 plus 3 upon 5 और नीचे रहेगा 1 minus theta की value इसका उल्टा हो जाएगा 10 quote का उल्टा हो जाएगा 5 बटे 3 बस इसको solve कर लीजिए 5 एकन 5 और 3 8 8 बटे 5 और नीचे आएगा यह 3 एकन 3 में से 5 जाएगा minus का 2 और नीचे आपका रहेगा 5 sorry 3 बस इसको आप solve कर लेंगे तो यहाँ जाएगा आपका 24 बटे 10 minus का 24 बटे 10 इसको काट देंगे तो यहाँ जाएगा minus का 12 बटे 5 तो इस तरीके से आप इसको solve कर सकते हैं चलिए next देखिए इसमें देखिए क्या पूचा गया है in general the most appropriate average value in measuring central tendency इसी तो average value जो है major करने का सबसे अच्छा तरीका है वो होता है mean ठीक है मात दें इसको आप गोलते हैं सामानतर मात दें next question देखिए question number 8 question number 8 मैं बोला गया है निमिलिकित में से किस माध्यम में ध्वने नहीं जा सकती है तो धनी जो है निरवात में नहीं जा सकती है अगला देखिए यहां पर इसका आपको solution मत्ता नहां है इसकी value एक दे रखिए इसकी value एक दे रखिए तो इसकी value किया होगी तो यहां पर आप चीज इसको logic से लगा सकते हैं देखिए यह एक चो है circle टाइप पर बन रहा है एक सबटे 2 उसके बाद by बटे 2 उसके बाद z ब लगा सकते हैं वैसे सोल भी करते हैं वो काफी आपको इपकर पड़ेगा डायरेक्ट आप इसको थोड़ा दिमाग लगाएंगे तो आपको आंसर इसका मिल जाएगा ठीक है देखिए एक सरक्राइब ना एक सके बाद by by के बाद जैड इसी प्रकार यहां पर by के बाद इसना है 6804 बर्स का साधाड़विया 6808 साधाड़विया जहरत साल समान रहता है तो एक साल का कितना रहेगा एक सो सुत्तर एक साल का आपको बताना आया यहां पर रेट तो मूल दन कितना आए 34-90-34-34-94 का कितना पर्स यह है 5 पर्सेंट आप बताते हैं ठीक है तो डायरेक्ट आपका रेट आप र mathematics आ जाएगा 5 पर्सेंट नेक्ट्स कोशन देखिये नेक्स यहां पर इसका वेलू आपको निकालना है तो इसको गरबलाट कर लीजे ये 2Heal 3 8 हो जाएगा यह 9 हो जाएगा 9 8 17 17 18 18 का इसमें डिवाइड करेंगे तो आपके पास मिच जाएगा 10 तो 10 प्लस 37 माइनस 20 तो 37 और 10 होते हैं 47 इसमें से 20 आपको माइनस कर देना 27 आपको मिल जाएगा आगे देखिए इस कोश्चन को पढ़ते हैं दो बसें एक मुख सड़क पर 185 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित दो बिंटों से एक दूसरी की और चलना शुरू करती है तो यह यहाँ पर आप मान लीजिए इसकी टोटल डिसेंज देखिए 180 और एक दूसरे की और चलना यह शुरू करती है इ इह अधर मुड़ती है और 17 चलती है ठीक है सतरा चलती है उसके बाद यह अ कितना चलती है 42 किलोमेटर चलती है चल गई 42 कि तथा मुख सड़क पर बापीस पहुचने के लिए दिशा लेती है यहाँ से मुख सड़क पर यह आ जाती है इसे बीच एक मामूली ब्रेकडाउन कोई दूसरी भर मुख और के ख्ध hm 24 चलते जो बस है यह सिर्फ 36 कमट चलती है तो इस बिंदू पर दोनों बसों के बीच की दूरी मतलब यहां पर यह वाली बस है यहां पर बरिश्च आपको यह दिये говоря करनी सकते हैं सब को एड कर लीजिए देखिए कितना कितना है यह 35 यह 42 और यह 36 यह कर दो आठ आठ पांच तेरे की तीन हैसिल एक एक यहां पर चार तीन साथ तीन दस और एक ग्यार है अब यहां से एक सोपचासी में से इसको माइनस करनेंगे पांच में इसे तीन जाएगा आपके पाथ बचेगा दो और आठ में इसे एक जाएगा साथ यानिकी बाहतर इसका जो वेलू है वह बाहतर है तो यहीं आप का अंसरा जाएगा बाहतर किलोमेटर सिंपल सा कोशन था आगे निमलिगत में से कांसी बीमारी विशानु से होती है तो चेचक यह होती है विशानु से बाकी छैरोग टाइफाई धायजा यह सब जीवानु से होती है बैक्टेरिया से आगे देखिए निमलिगत में से कांसा देश बीमस्टेक का सज़स्ट नहीं है तो यह काफी बार पर म्हारतन को यहां पर बताना कुल इंडिया लिम्टेड कंपनी अब इहालि में क्या बापर फाइनस कार पिंटको मारतन का पाँपास कलम रहती है तो दर्जी के पाथ क्या रहेगा दर्जी इवा सुई हते हैं यह नेक्स्ट पॉकेस के सामने के और दश्छिड धिसाठी तुमेट प्र एक्जामपल यहां पर माल लीते सामने देश्ट हुआ हुए पाँश किलिमेटर चला यह किलो मेटर चला दिया वहाँ से अपने द्हों और 90डिकल पर तो इसका द्हों इधर रहेगा दिया तो यहां पर यहांपर नैक्षण यह रहेंगी मुझे और तीन किलोमेटर चला ठीक है वह अब अपनी बास्तित इस चलना थो यह तो यहां से डायरेक्सन जब आप निकालेंगे तो यह क्या रहेगा यह रहेगा दचछिद पस्चिम तो बस यह-ापका उच्छिद पस्चिम option 4 आगे दिखें कोच नमबर 19 चार सब्द दिये गए हैं जिन में से तीन किसी प्रिकार से समान है जब कि चोथा असंगत है असंगत आपको बताना है तो पेन की बात करें मार्कर की बात करें चाक की बात करें इन सभी से लिखा जाता है ठीक है पुष्टक से नहीं एक बैर दिखा जाता है अगला है को अगला तेकिए अगला यह पर इसको यह सब बढली रेके हैं आपको इसकी लम निकालनी है एसरे में रहता है आपकोruck का शरी और plus b square उनला कि आपको इसी की value find करनी है तो aq minus bq की value आपको दे रखिए चाहज़ो 25 a minus b की value आप कहां से निकालेंगी तो यहां से निकाल सकते हैं a minus a square minus b square की value 25 है तो इसको आप अगर solve करेंगे तो इसका formula होता है a plus b into a minus b is equal to 25 अब a plus b की value 5 है तो 5 से इसको कार देंगे जो 5 बचेगा वो a minus b की value होगी तो बस a minus b की value 5 निकल के आ गई और 5 से जब इसको कार देंगे तो 125 आपका अंसर आजाएगा a square plus a b plus b square की value होगी 125 यहने की option है आपका बिल्कुल सही है आगे देखिए अगला कोचने दो संख्याओं का योग इतना है तो दो संख्याओं मान लिजिए x plus by की value आपको दे रखी है 60 और लासा और मासा आपको दे रखे हैं 12 और 72 तो दोनों संख्याओं के ब्यूत्क्रमों का योग तो एक आपने property पढ़ी होगी लासा और मासा में दोनों संख्याओं का योग ब्रावर होता है मासा गुडे लासा यह आपने property पढ़ी है तो बस आपको कुछ ने करना है हमने आपर बो प्रपरटी लगा दिये दोनों संख्याओं के ब्यूत्क्रम का योग बता करना है इसके लिए आप क्या करेंगे यहीं direct divide कर देंगे x plus by पान x by 60 वटे तो इससे आप काट देंगे 12,5 तो इसको जब आप solve करेंगे तो आपको मिल जाएगा 1 upon x plus 1 upon y is equal to 5 upon 72 तो यहीं आप cancer हो जागा 5 upon 72 आगे देखें question number 22 एक cylinder की उचाई इतनी है बक्ष प्रष्ट इतना दिया रखा है cylinder का आयत निकालना है तो सबसे पहले आपक आपको दे रखिए तो बक्ष प्रष्ट का फार्मूला होता है 2 pi r और h की बेलू आपको दे रखिए 14 और यहां पर दे रखा है 528 बस इसको आप काट दीजिए 7 से यह दो बार में चले जाएगा और इसको काट यह 2 से इसको काट दीजिए यह 2 से कट जाएगा 2 दूनी 4 ठ ठीक है 2 चंगे 12 दो चोगे 8 फिर इसको 2 से यह 2 से फिर कर जाएगा तो यह 2 एकन 2 दो तिया 6 और दो दूनी 4 22 से चले जाएगा 22 छे बार में डायरेक्ट तो आर की बेलू आपको निकल किया गई 6 ठीक है तो आर बराबर 6 यह बराबर 14 आपको उश्या ही पता है आतना आप आप आसानी से कर सकते हैं क्या इतन होता है पाई आर इसको है रहाच पाई कमान 22 बते साथ हार अभी आपने कर दे रखा है छोड़ा तो साथ से इसको कार देंगे तो हो जाएगा 22 का इसमें गुड़ा कर दीजिए क्या जाएगा 44 और छे चरंगा 36 ठीक है बस इसको आपको म अंसर मिल जाएगा ठीक है तो यही आपका अंसर आगे बढ़ते हैं नेक्ट कोशन देखिए उस अच्छर समूंग का शेयर करना जो निम्निस रंखला में प्रसंट चिंद के इस्थान पर आएगा तो इस प्रसंट चिंद के इस्थान पर क्या आएगा देखिए इनका वेल जो कम रहा है डबलू डबलू से कम होगा वी होगा इसी परकार एसे सी यानिकी दो बढ़ रहा है एक दो और तीन दो पांच पांच दो साथ साथ में दो जोड़ेंगे नव यानि की आई तो जे भी आई आगे चलते हैं आगे देखिए यहां पर दिये के विकल्प में उस 5 प्लस 6 का स्कुएर ठीक है प्लस साथ का क्यूब 343 ठीक है इसको जो वायर करेंगे तो आपको 384 मिलेगा यही लोजिक इसमें लगा देना है तीन तो ऐसे ही रखेंगे चार का क्या करेंगे स्कुएर 5 का क्यूब 125 तो 125 और 16 कितना होता है 141 और 3 144 आपको अंसर आ जाएग ग्ला है कि अगला कोशन देखी किए यहां पर यहां पर आपको कोशन मारक की स्थान पर बताना है क्या है डूर्यब्स्थी जो होता है ब hogya तो नियूरोलोजी होता है वो ब्रेन का डाक्टर होता है अगला देखिए भारत में किंद्री आलू और संस्थान कहां परिश्थित हैं आप सभी पता यह सिमिला में स्टेबलिस है अगला एक आयत की लंबाई उसकी चौडाई से दोगनी है लंबाई जो है वो चौडाई से चौडाई अगर एकस मान लीजए तो लंबाई हो जाएगी टू एकस और परिमाप कितना है 48 तो इसका परिमाप निकालेंगे तो 2 एकस और एकस 3 एकस इसका डबल करेंगे 6 एकस चेश की वेलू आपको दे रखी 48 छे से कार दीजिए 8 एकस की वेलू आठा गई तो यहां प अब आप साइन करेंगे तो आप इसको कलिक्वर कर सकते हैं इसकी बेलुए कितनी हो जाएगी पांच काइसे होगी से को जब आप कोसिक में चेंज करेंगे तो यह बन जाएगा कोसिक 14 डिगरी और साइन इन्टु कॉसिक कमान बन होता है ठीक है इसी परकार इसको जब कोट 75 क और कोट पंद्रा इसका मान क्या हो जगा है वन यानिकी त्री इंटू वन प्लाश्ट टू टेन पहितार इसका मान बन होता है तो पांस तीन आठ आठ तो यहां पर ध्यान रखना यहां पर मल्टिप्लाइगा तब यह आंसर आएगा आगे चलिए गोवी मरू स्ट्र निम्लि si में से किस महाधीर में है तो यह अगला बठते हैं किसरों नेकीस बरस में मार्स और वेट्र की शुरुवात की थी तो यह की थी वोजार तेरा में का अक बनागे सेञी कल्चर सब्द निम्निमे से किस यह संबण देता है तो रेसम की जो खेती होते हैं उसको बोलते हैं सेरी कल्चर और मद्वक्षी पालन को बोलते हैं इसी कल्चर सोरी मद्वक्षी नहीं मचली पालन को बोलते हैं इसी कल्चर कि अगला बढ़ते हैं कि यह क्यों सैजीवि सम्मद्द को दर्साता आए यह जो है सैजीवि संबंद्द को दर्साती यह अगला यहां पर देखि estéर एक बस्त्व का लागत मूझले14 का 75 परसेंट है तो यहां पर आप इसको मान सकते हैं लागत मूझली जो है वो अंकित मुल्ए का 75% है, तो अंकित मुल्ए आप मान लेजिए 100 रुपए, तो इसका लागत क्या हो जाएगा 75, ठीक है अंकित मुला का 75, जो है वो लागत है, अब बोला गया 15% की छूट दे दी गई है जब 15% की छूट अंकित मुले पर दी होगी तो यहाँ पर 15% की छूट देंगे तो कितने की बचेगी 85 की तो बोलागे लाव यहां नहीं होगी बिलकुल लाव होगा कितने का लाव होगा 10 का लाव होगा कितने पर होगा लागत मुली पर लाव होगा 75 इंटु 100 इसको कार दीजिए 25 तिया 75 पचीश चोके 100 यह जाएगा 40 अपांत 3 बस इसको इसको बोलते हैं 13 सही एक बटे 3 या 13 पॉइंट 33 तो यह आपका हो जाएगा option D option 4 अगला देखिए एक अपरल 2019 से किन दो बैंकों को बैंक का बड़ोधा में बिलेक कर दिया गया तो बिजिया बैंक और देना बैंक को बैंक का बड़ोधा में मर्ज किया गया था आगे देखिए चार इकन दिये गए हैं इन में स तीन किसी प्रकासे समान है चवथा आपको बताना है तो यह तो सिंपल है 1288-9615-28123-104 ठीक है यह जो है इसको फोलो नहीं कर रहा है 37 देखिए थीटा का मान आपको यहां पर निकालना है तो सबसे पहले आप इसको सिंपल सा केलगूट करेंगे देखिए यहां एक प्रोपर्टी लगी सैन स्कोर थीटा प्लस कोस स्कोर थीटा इस उकल टू बन तो यह तो बन ही हो जाएगा आगे देखिए इसको भी जब आ उट्टी इन टू अंडर उट्टी यहां से किंसल आउट हो जाएगा तो यहां से यह तेन में कितने की वेलू होती है साथ की तो यह थीटा की वेलू आपको साथ निकलके आ जाएगी आगे देखिए अगला कोशिन क्या कही रहा है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जश्टीस का अठोय之前 रहे अगला यहां पर आपको एकाई कांग हो जा इकांक की एकांग होकर लिग छे च्योंक चोबिस तो यहां से सिर्फ एकाई कांग लेंगे 4 चार तो यह जो जिला जर रहा है वो स्रीलेंगर और ले को जोड़ता है अगला यहां पर देखिए मात्मा गांधी ने सावरमती से लेकर दान्डी तक प्रसिद्ध नमक माच शुरू किया था दान्डी गुजरात के किस जिले में है तो यह दान्डी जो है गुजरात के नबसारी अगला यहां पर देखिए कंप्यूटर और इंटरनेट के डोमेन में यूरल का पूर्ट रूप आप से पूचा गया यह तो कई एक्जाम में यह पूचा जा चुका है कंप्यूटर से संब्गने कोई भी कोश्चन पूचा जाता है तो यह काफी बार रिपीट होता है यू अगला देखिए लॉयर कोट से संबंदित है उसी प्रकार वियूटीसियन कहां से होगा पारलर से नेक्स्ट कोचन है यह किसी ब्यक्तिका द्रब्मान कृत्वी की सता पर 60 kg है तो चंदर्मा की सते पर उस ब्यक्तिका द्रब्मान क्या होगा यहां पर समझने वाली बात है गीघए तो चंदर्ब्मान 50 kg ही रएगा वार होता थो था जो उसके चाल लेकिन कहीं भी चेंज होता है वो सेम ही रहता है अगला देखिए अ उबनतु आप से पुझाद है यह एक को प्रोड़ांग सिस्टेम है next question बोला गया है एक train station A से station B की और 50 km गंटे की चाल से निकलती है 11 गंटे के बाद एक आन्य train station B से A station A मान लीजिए A station B मान लीजिए तो यहाँ पर एक train जो है इधर को जा रही है एक train इधर से आ रही है तो B से A की और 150 km गंटे की चाल से निकलती है मतलब इसकी जो चाल है यह 50 km पर 30 गंटा और इसकी जो चाल है वो है 150 km पर 30 आवर आप बोला गया दोनों station के बीच की दूरी जो है वो है 725 km तो जित इस्थान पर दोनों train मिलती है उस इस्थान की station यह से दूरी आपको बतानी है ठीक है निकाल लीजिए इसको सबसे पहले आप समय यहां पर कर लीजिए वहां से आपको आसानी पड़ेगी समय कैसे निकालेंगे देखिए पहली train चलने के आदा गंटे बाद दूसरी start होती है तो पहली train आदा गंटा कितनी चल चुकी होगी क्योंकि इसकी चाल है 25 किलोमेटर पर गंटा यानि कि यह गंटे में 50 किलोमेटर चलती है तो आदे गंटे में कितनी चल जाएगी 25 किलोमेटर यानि कि जो 25 किलोमेटर है वो यह train चल चुकी होगी तब जो है भी start हुई है इधर से तो इसके बीच का difference कितना बचा है 700 ठीक है 700 बचा है तो यहां से आप समय निकाल लीजिए समय मेरावल क्या होता है समय डिश्टेंस अपान स्पीड आप चुकी विप्रीच तिथाएं तो चालें जो है आपस में जुड़ जाएंगी तो चालें 50 और 150 हो जाएगी 200 इसको आप काट देंगे तो यह आ जाएगा साड़ यह से उस्थान की दूरी तो साड़ें तीन गंटे में आप निकाल लीजिए ए द्वारा कितनी दूरी तेकी गई होगी साड़ें तीन गंटे में साड़ें तीन गंटे में ए द्वारा तेकी गई दूरी तो एक गी चाल आपको पता है ठीक है तो दूरी बराबर होता है चा मिलेंगीएख चीज़ ऑपको ध्यान रखनें यह 25am अलेरी सेकाउंट और और समाज के संथा पर पूछा गया है गया है वो है सबसे बड़ी सिंख्या बताईए जिससे 155, 270, 315 को वाज़ित करने पर 5, 10 और 50, 6 बचते हैं तो यह आप आपसन से आसानी से करते हैं 50 का इसमें जो बाग देंगे तो 5, 6 बचेगा 50 में इसका बाग देंगे तो 10, 6 बचेगा 315 से 15 करेंगे तो बचेगा 300, इनका HCF निकालके तब भी आपको आपको 50 ही मिलता ठीक है तो कोई भी तरीका आप खोलो कर लीजिएगा आगे देखिए निमलित में से काउंसादेश सेयुक्त राज्ट सुष्चा परदित का इस्थाई सदस नहीं है दो धनात्मन संख्याओं का रेश्यू आपको दे रखा है 3,7 इनका लासा 231 है तो इनका लासा कितना होगा इनका लासा जो होगा वो होगा 21 और इसके साथ कोई कॉंस्टेंट लेना पड़ेगा 21 एक्स लासा या इसकी बेलू आपको दे रखिए 231 जब इसको आप काटेंगे तो एक्स बरावर आपको मिलेगा 21 एकन 21 ये 11 मिल जाएगा छोटी संक्या क्या होगी 11-33 बड़ी होगी 77 33 आप का अंसर हो जाएगा अगला देखिए बर्स 2019 के लिए पच्छबन में ग्यान पर पुरुषकार से के समानत किया गया था ये अच्छुतम नम्मूद्री थे इसको पच्छबनमा ग्यान पर पुरुषकार मिला था चलिए आप पताईए इस जो है कमेंट बोक्स में बताईएगा चबपनमा और सत्तावनमा ये भी ग्यान पीट इनकी ये भी प्रोवाइड किया जा चुका है तो ये किन को दिया ग गुजरात में काकरापार कैगा करनाटक चलिए एक दंगासी का 10% बारसिक दर से दो बरस का साधार व्याज 500 रुपए है समान समय के लिए समान दर पर समान व्याज पर चक्रद व्याज कितना होगा तो यहां से आप आसानी से इसको कलोड कर सकते हैं सबसे पहले दो बरस का साधार व्याज आपको पता है 500 रुपए है 10% की दर से यहां से एक चीज आप निकाल सकते हैं क्या निकाल सकते हैं यहां से आप मोल्दन कर सकते हैं, तो मोल्दन कितना हो जाएगा, आप डायेक्ट बता सकते हैं, पचीस सो मोल्दन होगा, पचीस सो का दो बर्स का 10% निकालेंगे, वही 500 निकल के आएगा, अब इसका आपको पुलाए चक्रदी व्याज बताईए, तो 10% है, तो 10 का जब कंज से दो बते 3 को लिख लिजिए, 5.66, ठीक है, यह 0.73, स्कुरे कर लिए 6, 3, 9, और 7, 6, 13, 3, और 5, 1, 6, यहां से आपको माइनस कर देना है, 3.123, यहां पे एक 0 आ जाएगा, 10 में से 3 जाएगा, 7, 8 में से 2 जाएगा, 6, ठीक है, 3 में से एक दाएगा, 2, और यहां पे 6 में से 3.26 के आसपास, 3.27 आपका अंसर हो जाएगा, अगला देखिए, स्वेता और हरीस ने, हट थाइस जाएगा की आएपर एक प्रियोजना पूरी की, इस प्रियोजना में स्वेता ने 20 दिन, इसने 20 दिन और हरीस ने, हरीस ने जो हैं 30 दिन काम किया, यह जो उनकी धैनिक दूरी है, वो 5 अनुपात, 6 के अनुपात में है, तो 5 और 6 का इसे मल्टिपलाइ कर दीजिए, स्वेता के हिसे की आए कितनी होगी, यह सिंपल है, 0 से 0 काट देंगे, यहां से 2, 3, 6, तो 5 अनुपात, 9 निकल के आएगी, तो 9, 5, 14 होता है, तो 14 की वेलू आपको पता है, 28, 23,000, तो 1 की वेलू क्या होगी, 2000, आपको फिश्क्या निकलना है, स्वेता का हिसा निकलना है, यानि की पांच की वेलू निकालनी है, तो 5 दूनी, 10, तो 10,000 आपको अंसर इसका मिल जाएगा, अगला देखिए, इसका आपको करना है, तो इसको डारेक्ट आप कर सकते हैं, इस गो काट दीज़े, कितने बारेक्ट, पांच से काट दीज़े, 9 बार में जाएगा, और यह जाएगा, 25 उपर आ जाएगा, ठीक है, एक बार फिर हम इसको दुवारा काट देते हैं, यह 9 आ जाएगा, और यह हो जाएगा, 25, आगे काट दीज़े, यहां से, यह 9 से कट जाएगा सिक्स टाम नुच्छा के चोवन और छे चोवके चोविस ठीक है तो आपको मिलेगा पच्चीस अपान चार अब इसका जब आप स्कोर रूट लें इसकोर रूट लेंगे तो पांच अपान दो तो पांच का आधा होता है डाई अगला देखिए राज्तरेंगडी के जो के लेकांग के लिए एक लगू जमाय होजना है अगला अब के लिए परिच्छा उत्रड करने के लिए पूड अंककों परिच्छा में उत्तिर्ड होने के लिए 150 पूडांक बालें दूसरे प्रसंद पत्र में उसे नियुनतम कितने प्रतित अंक प्राप्त करने होगे तो यह परिच्छा और है जिसके पूडांक 150 हैं तो 150 और 200 टोटल कितना हो गया 350 यानि 350 का अगर आप 50% निकालेंगे तो आपको निकल के आएगा 175 तो 175 उसे पास होने के चाहिए जबकि 80 उसके आलेड़ी आ चुके हैं तो बचा कितना है लाना 95 उसे और चाहिए कितने मेंसे और चाहिए 150 मेंसे बस इसको आप सोल्व कर लेंगे यहां से चला जाएगा पांच तीओ पंद्रा पांच दूनी दस तो दो पंचे दस की बिंदी दुने मठारा हो एक 19 और यहां पर ती तीन का यहां पर भाग दे देंगे तो यहां जाएगा तीछा के 18 और एक 19 तीन तरक्का नव तो यह इस तरीके से आएगा 63.333 तो यहां पर एप्रॉक्सी मेंस जो है आपका आंसर नहीं मिलती है तो आपको इन चीजों से बचना है तो आप इसको सिंपल साथ आगे देखिए अगला बोला गया है यह नीचे दिये गई बिवस्ता से सभी विशेस बड़ों को अटा दिया जाता है तो निमलित में से कौन सा एक्स के दाइं और दसमें इ बटा देंगे तो यहां पर आप बता सकते हैं एकस के दाएं दसमा कौन था होगा एकस यहां पर है एकस के दसमा देखिए विशेस बड़ों को आप अटा दीजिए तो यहां से शुरू करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस तो दसमें इस्थान पर आ जा अगला देखिए 2400 के 12% में क्या जोड़ें कि योगफल 14 के 18% के बराबर हो जाए तो 12% इसका निकाल लिजिए 124 के 48 और 1224 और 4 28 28 288 निकल के आएगा और इसका 18% निकाल लिजिए तो 184 के बातरी की दो हंसिल 7,185,90 और 7,97 तो बस इसमें से आप 288 घटा दीजिए आपको पता चल जाएगा 12 में से 8 गया 4 और यहां से बचे हैं 16 में से 8 गया 8 और यहां बचेगा 8 में से 2 गया 6 684 आपका अंसर आ जाएगा अगला देखिए 64 64 कोशन देखिए दोस्तों का एक समूंग इस परकार के विश्थाइम बैठा है उन में से प्रतेक एक अस्ट भूज के एक कोने पर बैठा है तो सबसे पहला काम आए आपको अस्ट भूज बनाना पड़ेगा तो इस टाइप का अस्ट भूज होता है देख लीजिए ठीक है आपको दिख रही होगी चार पांच छे साथ आठ यहां पर आपको बैठाना आए तो सबसे पहला सभी का जो है मुख केंदर की हो रहे तो कोई दिक्कत ने केंदर की हो रहे मेगा राधा के बिकरता सामने बैठी है तो बिकरता की बात करेंगे तो यह हो जाएंगी बिकरता ठीक है इस टाइप के आप बिकरता कह सकते हैं तो कहीं भी राधा को बिठा दीजिए तो मेगा को कहीं भी बिठा दकते हैं तो मेगा को हम यहां बैठा देते हैं मेगा को य बैठी है तो सीमा की अब शर्चां की गई नहीं घूए ये पता है कि मेगा जो ईसमा के बाइं और बैठी यहां पर बैठी है तो यहांपर बैठी है ठीक है यही तो बाइं आए सीमा के बाइं और मेगा बैठी है आगे देखिए रमन सीमा के बगल में रमन जो है सीमा के बगल में यहां पर रमन आ जाएगा ठीक है और गोविंद के सामने बैठा है तो गोविंद के सामने यानि गोविंद यहां पर आ जाएगा गोबिंद के सामने बैठा है गोबिंद चंद्रा के दाइं और बैठा है गोबिंद जो है यह जो गोबिंद है यह चंद्रा के दाइं और बैठा है तो चंद्रा यहाँ पर आ जाएगी ठीक चंद्रा के दाइं और बैठा है सांती मेगा के दाइं और नहीं बैठी है तो सांती कहाँ पर हो जाएगी और बोला किंट ससी के सामने बैठी है तो सांती यहाँ पर आजाएगी मेगा के दाइं और नहीं मेगा के बाइं और बैठी है तो सांती को यहाँ पर बैठाएगी और ये ससी के सामने है, तो ससी यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है, पूचा के आ गया है, चंद्रा के सामने, तो चंद्रा ये है, चंद्रा के सामने ये है, सीमा, तो बस चंद्रा के सामने क्या हो जाएगा, सीमा, ठीक है, ये आपका अंसर आ गया, तो आई होब आप समझ गये हो तो एक तो तरीका इसका है कि आप पांच अंगों सबसे चोटी थंक्या में भागा देंगे और तो थोड़ा typical पड़ेगा इसका सबसे चोटी संक्या है सबसे चोटा पहले चेक करेंगे समझ रहें ना ठीक है तो इसका इस तरीके से आप इसको लगा सकते हैं आगे देखिए एक तरुज के कोड़ आपको दे रखें तरुज के सबसे बड़े कोड़ की माप निका लिए तो तरुज के तीनों कोड़ों का योग 180 होता है इनको आप एड़ कर लेगे 325 प्लस में हो जाएगा तो दस एक्स की वेलू आपको मिल गया 200 तो एक्स बरावर क्या जाएगा 20 तो पूला गया गया सबसे बड़े कूंड का बेलू पूंचा गया है तो सबसे बड़ा कूंड देखिए यह बीस दूनी 40 हो गया यह इत्तिया साथ यही यही बीस पंचे 100 मे बुलंद रवाजा दिल्ली मी नहीं है फत्यफु सीक्री में है आगरा में बागी इंडिया गेट अलाई दरवाजा ओमाउ का मखवरा यह सबी जो है डेली में है आगे इसको सोल्व करते हैं इसके बेलू कि आपको निकाल लें तो सबसे पहले आप इसके ब्रेकट को ना तो 6 अपान 5 आप अब यह को डाइरेक्ट हम सोल्व कर लेते हैं यह इधर जाएगा चार अब यह इधर जाएगा 6 6 और चार कितना हो जाएगा 10 नीचे कितना आएगा 12 माइनस पांच बटे 6 इंटू इसको सोल्व करेंगे दस दूनी बीज दो तिया चे बारे चे अठा चला जाएगा चार वार इसपर कर चला आएगा दो बाती चला जाएगा अब यह तो चला जाएगा झा तो यह आए गया है आपके पास 1 इतनी है 552 है और अब तो फिलाल में यहां पर 104 समिदान सुदन हुआ था वहां से एंगलो इंडियन की जो चीजें थी बो यहां से खतम कर दी गई है तो अबर अग कोश्चन आता है तो आपको 550 बताना होगा क्योंकि दो एंगलो इंडियन की जो सीटें थी बो यहां पर खतम पानिपद का दूसरा यहतं अकवर मों के बीच किस वर्च लडा गया तो पानिपद का इलाए इफ 15 छब श्पर Präsident को दूसरा 1556 में तीसरा 17 61 सोरी 1564 ठीक तुई आपको दिया रहन लखना है दूसरा 15 लडा गया अकवर और हमों के बीच अगला थेखे एक स एक सौर बाई मि कितने दिन में? 12 दिन में, फ़ा जेड मिलकर उसको करते हैं 18 दिन में, और A, जेड मिलकर करते हैं 15 दिन ale, सबसे पहले आप टोटल काम निकाल लीए बास काम आप पास वस सको जब थेंगे तो हाप को मिलेगा ये 15 ये 10 और ये 17 तो टोटल जब इनको टोटल करेंगे तो यह टू टाम्स हो जाएगा टू इंटू एक्स प्लस बाई प्लस जेड अब इधर आपको सेंट मिलेगा टोटल 37 15 दस पचीस और बारा 37 तो यहाँ दो का भाग देंगे ठीक है तो बस आपको निकालना है तीनों मिलकर एक्स पाई जड मिलकर एक काम को कितना करेंगे तो यह करेंगे एक 187 बठे 37 और दो उपर पहुंच जाएगा तो बस इसको आपको भाग देना है तो एप्रोक्सिमेशन से आप इसका दस बार में जाएगा यह एक्जेक्ट नहीं आएगा पॉइंट से आप इस पॉइंट में आएगा फिलाल में 10 इसके आसपास आपको मिल जाएगा ठीक आपके किन दो सेरों के बीच पहली सेमी हाइस्पी ट्रेंट बंदे वारत एक्सप्रेस चलती है तो यह नई दिल्ली और बानानसी जेक्शन के बीच चलती है अगला यहां पर आपको बताना है उस विकलब का चैन कीजिए रिक तिस्थान पर करमिक रूप से भरे जाने पर पुन्राबरत पैटरन दर्मित होगा इनका सबसे पहला तरीका होता इनको आप जो भी प्लेस हैं उनको काउंट कर लीजिए यह पता चलियागा कि कितने कितने जो है जो अलफावेट हैं कितने कितने अलफावेट का जोड़ा यहां पर बन सकता है तो यहां पर थबको काउ चलिए हम डारेक्ट आंसरी आपको बता देते हैं तो यहां पर A जब आप रखेंगे तो यह बनेगा C A B ठीक है B A C तो यही बन जाया है C A B B A C ठीक है C A B B A C C A B B A C C A B B A C तो यह आपको तीन-तीन का बन रहा है तो 18 टोटल प्लेस से वह तो आपको वाल लेडी पता ही था अलहारा में यह तो तीन-तीन का बनेगा यह तो छे-छे का बनेगा तो तीन-तीन का बन जाएगा अंसर आजाएगा अगला देखिए विश्पर रावडिवर 2020 के लिए संफ्त राष्ट्वारा गोसित थीम क्या थी तो यह बायोडावस्ट्री थी अगला कोस्चन नेलिक में से काउंट्स राडियो द्वारा विक्सित एक मल्टी बैरल राकेट लांचिंग सिस्टम है तो यह है पिना का अगला देखिए सुराज मेरा जन्म से रधिकार है यह बालगंगा लिक्तिलक के दौरा का गया था भीच इंडियन इस्टेट है है कि दागंगेश्ट मैंलेंड कोष्ट लाएं तो सबसे ज्यादा जो लंबी मैंलेंड कोष्ट लाएं है वो जो है गुजिरात के पास अगला देखिए एक संचितर बुझ के आसन सिरे कौन का अनुपात इतना हैeffectन पूर्स तो आसन कौन का एक रसी को तीन अलग अलग भागों में वाजित किया गया है पहला भाग पूरी लंबाई का एक वटे तीन है पूरी लंबाई एकस है माल लीजिए या एकस ना भी मानें तब भी कोई दिक्कत नहीं पहला भाग पूरी लंबाई का एक वटे पांच है ठीक है दूसरा भाग हो जाएगा तीन बटे 10 ठीक है तो तीसरा आपको कल्कुरेट करना है एक बार फिर हम इसको देख लेते हैं एक रस्ती को तीन अलग अलग भागों भाजित किया गया है पहला बाग पूरी लंबाई का एक प्वाच है ठीक है दूसरा भाग जो है पहले भाग का 3 मचे 2 है और पहले वाग तीन एक बाटे 5 है और यह दूसरा भाग are u Esta आपके पॉराडूस के लिएगा ईह मिल जाएगा पांच दुनी这么 пंच उसको गार्ण एक वटे हो तुरह आगा तो तीसरा हिस्धा क्या होगा एक अगला देखिए खेलो इंडिया यूट गेम 2020 कि सेर में आवजित किये गए थे यहां पर आपको बताना है को इस तरीके से आप उसको लगा सकते हैं यहां पर आप देखिए आर से क्या बना प्लस बन हुआ है फ्लर ए से सी बना यानिक प्लस 2 हुआ है यहम से पी बना यानिक प्लस 3 हुआ है ओ से एस बना यानिक प्लस 4 हुआ है तो वही प्लस 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 करना है तो बी के बाद आ जाएगा डबलू एकस में जब प्लस 2 करेंगे तो आपको जड़ मिल जाएगा तो इस तरीके से आप को लगा सकते हैं अगला समें किसी पृषित का्रियों को この होता है'S 40 लड़किए और 70 लड़कों की एक कच्छा में एक संगीत कार्यक्रम प्रायोजट किया गया 40 परसेंट लड़किया और 50% लड़कों मेंड भाग लिया तो कच्छा का लाख कितना पृत्याथ इससा का रखममें उपस्तिस था चालिज परसेंट लड़कियों ने भाग लिया यानि कि 40 30 70 का 40 2 MP2 निका लें थब तो यह तो आपको मिलेगा 25 कितने लड़कों के वह थे 119 सबीस स्ब्सक्राइब में 35 था तो इसको आप सुल्व कर लिए जीरो से जूरो चला जाएगा दो चंगे बारा दो पंचे दस तो पांच को आप मल्टिप्ला करेंगे पांच हम पचीस पचंप चीस और दो सत्ताइथ चैसे चैसे बाग देंगे तो यह चला जाएगा चैसे चला जाएगा चैसे चला जाएगा तो आपका 40% आपका मिलेगा पॉइंट में ठीक है तो इस तरीके से आपको लगाना है अगला देखिए यह 11 दोनी 22 होता है एक कम किया गया है इसी परकार यहां पर 16 दोनी 32 होता है एक कम किया गया है अगला यहां पर बताईए कोश्चर मारक के इस्थान पर आपको यहां पर बताना ह तो यहां पर आपको बताना है क्या लोजिक यहां पर लगने बाला है तो चलिए हम देख लेते हैं तो यहां पर जो लगने बाला है वो लगने बाला देखे 6 का स्कोयर माइनस 8 36 में से 8 गटाएंगे तो आपको मिल जाएगा 28 इसी परकार 9 के स्कोयर में से जब आप 18 घटाएंगे तो आपको 63 मिल जाएगा उसी प्रकार तेरे का स्कोयर में से क्या घटाया जाए कि आपको 94 मिल जाए तो तेरे का स्कोयर देख लेते हैं इसको तो इन तीनों की मां होगी ठीक हैं यह भाई वे नहीं होंगे आपस में अगला देखें टी पी का पिता है पी का पिता है तो तिन तीनों का भी पिता पी होगा ठीक है यह सार की मां है तो यह दोनों पती पतनी है यह सवर्टी अगला देखें निश्यत रूप से सत्य नहीं हो जैंको सिर्म में घखिए गया फेकर करके नहीं बनाया है डाटर का अप्योग करके तही वह जाएगा थह थी मैं इप सकता है वो देख लीजिए यहां पर क्यों नहीं बना जाए सकता देखिए ती यहां पर है बिल्कुल है ओ यू तो यहां पर आप ध्यान से देखें तो यहां पर ओ आपको नहीं मिलेगा इसलिए यह नहीं बनाया जाए सकता है अगर देखिए अगला कोशन क्या है इस वाल में पुझाएं सभी गुलाब लाल है तो सभी गुलाब जो है वो है लाल कुछ लाल रंग है तो कुछ लाल जो है वो है रंग सभी रंग पेंट है तो सभी रंग जो है वो है पेंट बस आप निकाल दीजे कुछ लाल पेंट हैं तो कुछ लाल आप देखेंगे कुछ लाल जो हैं पेंट हैं बिल्कुल कुछ लाल पेंट हैं पहला सही है सभी लाल गुलाब हैं सभी लाल जो हैं गुलाब हैं नहीं नहीं सभी गुलाब लाल हैं ठीक है तो यह तो गलत हो जाएगा यह सही हो जाएगा सिर्फ कथन पहला जो है आपका सही है यह वाला आगे देखिए एक पंक्ति में दीप्ती और मोहन का इस्थान करमसा बाईं और से चोधवा और दाईं और से नववा है तो दीप्ती बाईं और से और मोहन दाईं और से यह दीप्ती रही इसका इस्थान यहां से चोधवा और यह मोहन रहा इसका इस्थान है नौवां ठीक है यह दिए आपस में अपने इस्थान बदल लेते हैं तो यह आपस में अपने इस्थान एक्षेंज कर लेते हैं यहां पर मोहन आ जाता है और यहां पर दीप्ति तो मोहन दाइं और से 21 इस्थान पर तो मोहन जो है दाइं और स इधर से इसका जो इस्थान हो जाता है ये 21 हो जाता है पूछा गया है अब बाई और से दीपती का इस्थान और पंक्ति में कुल वेक्टियों की संक्या तो यह चीज आपको निकालने हैं तो चलिए निकालते हैं तो इसमें क्या हो जाएगा आप देख लीजिए इसको हम थो इधर से इसका इस्थान दे रखा है यह चोधमा था तो यहां थे टोटल आप निकाल सकते हैं फालबूरे से यहल प्लस आर माइनस बन लेफ्ट प्लस राइट माइनस बन तो 21 और 14 कितना होता है 35 35 में से एक गया 34 तो टोटल आपको पता चल लगया 34 तो एक यह सा अपसन है ज से लिए आगे बढ़ते हैं नेक्स देखिए चार अच्छा समूद यह इन में से तीन किसी एक प्रकार से समान है जब कि चौता संगत है संगत आपको बताना है तो संगत देख लीजिए क्या है एवी सी डी आई जे के यल एफ जी एच या मियन तो यही असंगत हो गया इसमें क्या बोला गया उन संक्याओं का चैन करें जो निमन सिरडी में कोशन मारक के इस्थावर आपको बताना है तो यह डवल डवल बन रहा होगा देखिए इस तरह टाइप का 97 97 में 4 जोड़ा गया 101 101 में 6 जोड़ा गया है ठीक है अब 8 जोड़ा जाएगा तो कितना जाएगा 115 राष्ट में आएगा तो यहीं से आप इसको लगा सकते हैं बाकि इसको भी चेक कर लिए 86 से 89 यानि कि तीन जोड़ा गया है अब ठीक है इसमें तीन जोड़ा गया है अब नेक्स्ट पंस जोड़ा जाएगा तो यह हो जाएगा 94 आगे देखते हैं आकरती में तरभूजों भी संख्या आपको पता नहीं है तो इसका ट्रिक होता है कि इस पर अगर आप देखेंगे टोटल तरभूज कितने होगे इनको आप काउंट कर लिए एक दो तीन चार एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार तो कितने हो जाए चार तीन साथ दो नहीं दस पर दस इस पर दस इस पर तीस तो ये पूरे हो गए एक ये वाला और एक ये पूरा बड़ा वाला तो टोटल आपके बन जाएंगे 32 अगला देखिए प्रसंद चिन्न के इस्थान पर बोला गया है तो इसको देख लिजिए पांच पांच दस साथ सत्तरा नव अब ग्यारा एड होगा 37 अगे देखिए आपर पांच चात्र एक पंकित में बैठे हैं सुनील न तो आस्था के और नहीं स्याम के बगल में बैठा है आस्था स्याम के बगल में बैठी है और पंकित के 22 पर बैठी है तो पांच चात्र एमान दीजिए यह बैठे है पांच एक दो तीन चार पांच अब बोला गया है आस्था स्याम के बगल में बैठी है और पंकित के 22 पर बैठी है तो 22 पर आप आस्था को फिक्स कर सकते हैं यह आस्था ब सुनील के बगल में पैठा है मन्जीत भी प 대해서 मैं ठीक बीच में तो मनजीत ठीक बीच में यहां पर हो जाएगा इस बंगती की बीच में और मंजीत जो है कि सुनील के बगल में सुनील जो है मंजीता के बगल में तो सुनील यहां पर हो जाएगा एक और बच जो बचा हाई व भोर चिम्डाभ अब और अब बोला गया है सुनील के बगल में कौन बैठाइब तो सुनील के बगल में एक तरफ तूं मंजीत है दूसरी तरफ आमेता है तुम्हेसी तूम्हेसी तुम मंजीत हो जाएगा अगला देखिए पांट रड़किया बीना दीना मीना रीना और टीना कोई खेल खेल लहीं वे उत्तर के और सम्मुक आएं ठीक है उत्तर की और सम्मुक आएं तो इस तरीके सिनकों भी देख लेते हैं एक दो तीन चार पांच बोला क्या गया है मीना पच्चमी चोर पर बैठ है टीना भी फिक्स हो गई पूरी भी चोर पर अब लीना और रीना एक दूसरे के बगल में एक साथ बैठी है देख लीजिए लीना और रीना के बाइं और मीना के दाइं और बीना जो है लीना के बाइं और मीना के दाइं और मीना के दाइं और बैठी है तो यहां पर हो ज जाएगी लेना एक और बच्ची यहां पर आजाएगी क्या बचिये लीना बीना टीना सब हो गई है पूरबी चोर से दूसरे स्थान पर पूरबी चोर यह दोसरे इस्थान पर रीना यह आपका अंसर आजाएगा आगे देखिए यहां आपको संगत बताना है hand, globe, globe जो है hand से related है, उसी प्रकार कैप सिर से है, gift wrap गिफ्ट से है, तो paper यह आपका हो जाएगा, paper note, अगला देखिए, अगला है बोला गया है, black लिखा है, black के विपरीत आपको बताना है, black के विपरीत बताना है, तो black के साथ साथ काउन कौन सी में वो देख लीजिए, pink yellow, अब यहां पर देखिए, यहां तो नहीं है, कहीं cancel हो जाएं pink yellow, नहीं होगी, दूसरे पर देखिए, जित पर black हो, थोड़ा हम जूम कर लेते हैं इसको, दूसरी पर देखिए, जहां पर black यह हो, यहां पर black है, तो साथ में है blue और yellow, तो blue yellow कहीं लास्ट यहां पर यह question आपको पूचा गया है, question mark के इस्तान पर क्या होगा, तो इसको देखते हैं क्या इसका logic रहता है, इसके logic को समझेए, इसका logic है, इनके आपस में जो digit 10 का multiply किया गया है, नहुचाग 4 और 1 पचपन, 25 और 1 चपन, 25 और 1 चपन, 6 दूनी 12 और 1 तेरा, 3 इनके 3 और 1 चाग, ठीक है, आपस में multiply करके प्लस बन किया गया है, आप समझ गया होगे इसके logic को, तो यह पहला वीडियो था, पहला पेपर था, मैंने आपको यहां पर पूरा का पूरा पेपर ही बता दिया है, तो अपना feedback हमें कमेंट मों ज़रूर बताईएगा, कि क्या इसमें कुछ सुदार करने भी गुण जाइस है, कुछ किया जाए, और इसी बगार यह अपने चलने वाली है इस सीरीज, और जो भी 133 जो भी total paper हैं, और प्लस 9CBT2 के, सब भी हम इस वीडियो में इसी तरीके से discuss करने वाले हैं, चलिए हम नेश वीडियो मिलेंगे, चैनल क को सब्सक्राइब कर लीजेगा, वीडियो को लाइक कर दीजेगा, और ज्यादा से ज्यादा से शेयर करने की पूछ करिएगा, थैंक यू